hello friends, स्वागत है आपका visual arts with विनी में। फ्रेंड्स, आप लोग भी सोच रहे होंगे कि जिस तरह एनटीए इतना डिले करता रहता है, मतलब आप लोगों को इतना परेशान किया उन्हें आंसर की के लिए टू मंथ्स अप्रॉक्स टू मंथ्स में दिए, उसी प्रकार से विनी भी ऐसी हो गई है और वो भी डिले कर करके कि भाई हम अपना वीडियो लेके आऊँगी, हम आगे का पढ़ाई स्टार्ट करेंगे, कर करके आखिर आ, मैं भी एनटीए के साथ ही चल रही हूँ और जब आंसर की आई तभी हम अपना वीडियो लेके आए। और इसके बाद ध्यान रखिए, इसके बाद अब हम लोगों ने पढ़ाई जो लोग आप लोग देख चुके होंगे अपनी आंसर की, I know बहुत लोग, और जिन लोगों का पेपर बहुत अच्छा गया है, जिन लोगों का पेपर इतना दमदार नहीं गया है, सभी के लिए बोल रही हूँ कि बिल्कुल नहीं रुकना है, हम लोगों को अपनी पढ़ाई आज ही से फिर से शुरू करनी है, ठीक है। तो ये आंसर की का जो वीडियो है इसके थ्रू मैं अपना फिर से जो अपना बिल्कुल पॉज हो गया था, कुछ सिचुएशंस ऐसी बन गई थी कि मैंने सोचा भी था कि अब वापस से अपने टॉपिक्स को कंटिन्यू करते हैं, लेकिन वो नहीं हो पाया था कुछ परिस्थितियों के कारण। लेकिन अब जो है हम आंसर की दे चुके हैं, मतलब 2000 जो अपना ये 21 वाला फेज़ था उससे हम फ्री हो गए और अब जो हम जो है अपना नेक्स्ट फेज़ पे कदम रखेंगे, जो हमारा नेक्स्ट आएगा दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन का जो एग्ज़ाम होगा उसमें हम अपन फोकस करेंगे। तो इसलिए आज अभी तक के पेपर की बात हम आज करेंगे, उसके बाद जब कट ऑफ रिलीज़ होंगे तब करेंगे, और बाकी बिल्कुल नहीं सोचेंगे, ठीक है। बिल्कुल भी लोड नहीं लेना है, अगर पेपर सही नहीं गया है तो भी लोड नहीं लेना है आपको, ठीक है। क्योंकि होता है हम पढ़ाई कर लेते हैं, लेकिन फिर भी कितनी बार जब हम पेपर देने बैठे हैं तो हमने कुछ कुछ गड़बड़ी कर दी है, तो ये सब नेचुरल है। हम कोई फर्स्ट टाइम देते हैं, जब हम दो तीन बार थोड़ा सा अच्छा एक्सपीरियंसड हो जाते हैं तो हम वो गलतियाँ कम करते हैं। तो इसलिए आज हम ज़्यादा ध्यान मतलब इतने दिनों बाद मिली इसलिए आपको ज़्यादा बातें करने की लग रही है मुझे, लेकिन अब आंसर की बहुत बड़ी है इसलिए उसमें वीडियो भी बहुत बड़ा जाएगा, तो हम लोग फटाफट शुरू करते हैं, विद एक्सप्लेनेशन डिस्कस करते हैं। साथ ही साथ वो क्वेश्चन के बारे में भी अपन एक बार डिस्कस करेंगे जिसमें आप क्लेम कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि आंसर की ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी को मैं आपको बता दूँ, आंसर की जो है ट्वेंटी वन जनवरी को रिलीज़ हो चुकी है और ट्वेंटी फोर जनवरी तक टाइम है आपको क्लेम करने का। अगर कोई आंसर है आपको लगता है कि वो सही है और इनने गलत दे रखा हो तो आप बिल्कुल बोल सकते हैं, ठीक है। तो मैंने पेपर देखा है, पेपर वन में भी एक दो क्वेश्चन ऐसे लग रहे हैं जिसमें क्लेम होएगा शायद, जो भी करें, और पेपर टू में भी कुछ एक या दो क्वेश्चन ऐसा है, एक तो कंफर्म है कि आप उसमें क्लेम कर सकते हो, तो अपन वो भी डिस्कस कर लेंगे। अगर कोई एक दो नंबर से रह रहा है ऐसा है तो आप लोग बिल्कुल क्लेम करो, है ना, अपना आंसर she, sheet पे एन टी ए की साइट पे जाके, तो उसका आगे वर्क होगा, ठीक है। तो अपन बात कर लेंगे उस पर भी। तो अभी जो है ये पेपर वन वाली चीज़ है, ये मैं कल करवा दूंगी आपको, लेकिन अभी हम सबसे पहले सब्जेक्ट पे फोकस करके 51 क्वेश्चन से कर लेते हैं, ठीक है।
कि क्या क्या था, क्योंकि सबको इस सब्जेक्ट से आप ज़्यादा क्यूरियोसिटी रहती है, मुझे भी थी एकदम पेपर देख के कि क्या क्या आया है भाई। तो बहुत पेपर बहुत बढ़िया था, मैं लिटरली कह रही हूँ, आप किसी से भी पूछेंगे पेपर बढ़िया था, लेकिन कुछ कन्फ्यूजन्स और हम पेपर एग्ज़ाम फियर इन सब के कारण हम थोड़ा सा गड़बड़ कर बैठते हैं, तो इसलिए उसके लिए टेंशन करने की आपको आवश्यकता नहीं है। चलिए अपन फिफ्टी वन क्वेश्चन, ये सब पेपर वन चल रहा है, करेंगे इसको भी डिस्कस कर लेंगे। पैसेज तो बहुत इजी सा दिखा था, देख लिया है पेपर पूरा अच्छा है। चलिए ये आ गया फिफ्टी वन क्वेश्चन जहाँ से visual arts प्रारंभ हो रहा है, ठीक है। तो आप लोग भी अगर आप लोगों ने आंसर दी की कोड से नहीं समझ पाए हो, नहीं मैच कर पाए हो, तो आप लोग भी अपना जो पेपर वाला रिस्पॉन्स शीट है वो खोल लें, डाउनलोड कर लें और फिर मेरे साथ आंसर्स को टैली करते जाएँ, तो देख लेंगे कि कितने मार्क्स आ रहे हैं आप लोग के, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं, फिफ्टी वन क्वेश्चन है, चलिए फटाफट करेंगे, कोशिश करूंगी कि थोड़ा बहुत एक्सप्लेनेशन हो जाए, लेकिन क्योंकि सौ क्वेश्चन करने हैं एक ही वीडियो में तो थोड़ा सा जल्दी जल्दी आप लोगों को देखेंगे, बिल्कुल भी एक्स्ट्रा बात बीच में नहीं होगी। चलिए लोरेंजो गिबर्टी जो हैं, हिंदी में भी देखेंगे, लोरेंजो गिबर्टी जो हैं एक इटालियन क्या है मतलब, ठीक है, print maker, sculptor, film maker और आर्किटेक्ट, छापाकार, मूर्ति शिल्प, फिल्म निर्माता या वास्तुकार। तो इन दोनों में से आपको क्या है वो, तो वो जो हैं वो स्कल्प्टर हैं और आर्किटेक्चर है, मतलब बी एंड डी हैं, तो बी एंड डी फोर्थ वाला ऑप्शन जो है आप लोग का सही हो जाएगा। फिर आते हैं फोर्थ ऑप्शन, फिर आते हैं भारतीय इस्लामिक वास्तुशिल्प, जो इंडो इस्लामिक वास्तुशिल्प हैं उसमें दरवाज़ों को महत्वपूर्ण स्मारक बिल्कुल माना गया है। कालक्रम अनुसार इनको सजाना है हमको, जो दरवाजे बनाए गए हैं उसको हमको सजाने का है। रूमी दरवाज़ा, बुलंद दरवाज़ा, दाखिल दरवाज़ा, अलाई दरवाज़ा, ठीक है। तो रूमी दरवाज़ा जो लखनऊ में है, आ, वो क्या बोलते हैं उनको, असफुद्दौला जी, उनने बनवाया था। बुलंद दरवाज़ा है जो कि अकबर के द्वारा बनाया गया है, फतेहपुर सिकरी में है। दाखिल दरवाज़ा कोलकाता, पांडुआ, गौर उधर है। और अलाई दरवाज़ा बोलते हैं अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली ने बनाया। तो अलाउद्दीन खिलजी का टाइम सबसे पहले आएगा, सीधे से सोचना है कि डी कहाँ पे है, है ना, उससे पहले ये सब है ही नहीं, ये लोग, है ना। तो अलाउद्दीन खिलजी का टाइम जो है हम बोलेंगे वो सबसे पहले। तो देखो फोर्थ वाला ही ऑप्शन सही है। उसके बाद हम देख लेते हैं एक बार, अलाई दरवाज़ा बनाया गया है, फिर दखिल दरवाज़ा जो कि दखिल दरवाज़ा जो कि यहाँ पे है अपना कोलकाता में है, फिर बुलंद दरवाज़ा है और फिर जो है रूमी दरवाज़ा है। तो ये आपका फोर्थ ऑप्शन सही है। C T P, C T P जो है उसका फुल फॉर्म क्या है, प्रिंटिंग में जो सी टी पी होता है उसका फुल फॉर्म क्या है पूछा गया है। तो इसका जो आंसर है वो हम कर देंगे computer pre press, computer to paper, computer to plate या कंप्यूटर टू प्रिंट, ठीक है। तो कंप्यूटर टू प्लेट जो थर्ड वाला है ये आंसर इसका आ, सही हो जाएगा, कंप्यूटर टू प्लेट।
कुछ कुछ लोग कंप्यूटर टू प्रिंट कंफ्यूज भी हुए हैं, लेकिन कंप्यूटर टू प्लेट सीटीपी का फुल फॉर्म होता है। अब देखें छः सौ दो क्वेश्चन, बुद्धिस्ट साइट है ये सारी, नॉर्थ से मतलब उत्तर से दक्षिण की ओर क्या आता है उसका लोकेशन हमें जमाना है। आजकल नेट का पेपर बहुत इंटरेस्टिंग हो गया है, मतलब आप बहुत नॉलेजेबल हम लर्न करेंगे तो हमको ईजी होता है सॉल्व करना, बहुत मुश्किल नहीं है। अमरावती, संघोल, हरवान, सांची, ठीक है, नॉर्थ से साउथ की ओर आना है। अमरावती जो कि महाराष्ट्र के, महाराष्ट्र में है, संघोल जो कि पंजाब फतेहगढ़ साहिब वहाँ पे है, हरवन जो कि ईरान में है, है ना, वो तो ईरान का है, और सांची एमपी में। तो हम सबसे पहले ईरान पे जाएंगे, Iran should be in the north, तो हरवान ये सबसे पहले आएगा, फिर संघोल इंडिया में पंजाब में आएगा फिर, ठीक है, फिर सांची आ जाएगा आपका, और फिर अमरावती आएगा, ठीक है। तो आपका जो हम सीक्वेंस जमाएंगे वो जमा देंगे सी बी डी और ए, सी बी डी और ए। देख लेते हैं सी बी डी और ये देखिए two four zero seven exactly सही, थर्ड ऑप्शन। चलिए आगे देखते हैं 577 क्वेश्चन जो है आपका, ये जो टाइपर फेज है, टाइप फेज है, ये सब पढ़ाई करेंगे अपन, अभी ये सब हुआ नहीं है अपन लोगों के टॉपिक, लेकिन इजी हैं, बहुत फटाफट हो जाते हैं। सेरिफ फेस, सेरिफ फेस बोले तो जिसमें बोलेंगे ये डैश रहते हैं, ठीक है, सेरिफ मीन्स ये, सैन सेरिफ मतलब इसके बिना। तो इनमें से कौन सा सेरिफ फेसेस वाले हैं, टाइप फेस जो कि सेरिफ, सेरिफ और सैन सेरिफ दो तरह के होते हैं, जिसमें डैशेस लगे रहते हैं उसको सेरिफ बोलते हैं, और जिसमें नहीं रहते हैं विदाउट रहता है वो सैन सेरिफ होता है। तो सेरिफ कौन कौन से हैं इसमें, Times, New Times Roman, Helvetica, Georgia और गिल सेंस, ये सब टाइप ऑफ फेस हैं, ठीक है। तो इनमें से सेरिफ कौन है, तो न्यू टाइम्स रोमन है और जॉर्जिया है, ठीक है। ये सब लर्न करना रहता है। A and C, A and C second option correct रहेगा। देखिए अब आते हैं the dying centaur. The dying centaur एक स्कल्पचर है, वो किसके द्वारा बनाया गया है? डाइंग सेंटोर जो स्कल्पचर है वो किसके द्वारा बनाया गया है? एंड्रिया कसेला, एंटोइन बर्ड्यूल, जॉर्ज बेसिलिट्स और मैरियोनो मैरिक्सी। तो ये जो है आपका एंटोइन बर्डुल सेकंड ऑप्शन जो है उनके द्वारा बनाया गया है, ठीक है। एक बार देख लेते हैं कितने क्वेश्चन हो गए। ये 56 क्वेश्चन हो चुके हैं अभी तक, है ना, मतलब छः क्वेश्चन हो गए, ये फिफ्टी सेवन। तो अपन ये थोड़ा सा नाम डाल लेते हैं तो अपन को पता चलेगा अपन ने कितने कर लिए, ठीक है। तो ये seventh question, fifty seventh, Vichitra club, Vichitra club जो कि 1915 में फाउंड हुआ है, उसके मेंबर्स कौन-कौन थे, ठीक है। तो देख लेते हैं अपन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो ऑप्शन दे रखे हैं अवनींद्र नाथ टैगोर, गगेंद्र नाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर और समरेंद्र नाथ टैगोर। चारों टैगोर्स का नाम दे रखा है और इसमें से ये पूछा है कि इनके मेंबर्स कौन है, ठीक है। तो बहुत कंफ्यूजन होता है और इसलिए क्योंकि ये नेट के क्वेश्चन में दिया है तो ये पॉसिबल है। क्या है भाई कि विचित्रा क्लब के सदस्य कौन कौन है, तो अवनींद्र नाथ टैगोर, गगेंद्र नाथ टैगोर और समरेंद्र नाथ टैगोर, ये तीनों उसके सदस्य थे।
जबकि रविंद्रनाथ टैगोर, जिनके लिए सब बहुत, बहुत लोगों ने शायद उनको लिया भी होगा अपने ऑप्शन में, क्योंकि गलत नहीं है, हम जब रविंद्रनाथ टैगोर की प्रोफाइल पढ़ते हैं तो हम उसमें विचित्रा क्लब का नाम भी पढ़ते हैं, लेकिन क्या पढ़ते हैं कि विचित्रा क्लब का जो है 1950 में इनॉग्रेशन, जो जिसको बोलते हैं ना, उद्घाटन रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा हुआ था, लेकिन उसके जो सदस्य थे वो ये तीन थे। तो बिल्कुल सही, A B and D, A B and D option देखते हैं अपन। फर्स्ट वाला A B and D option जो है फर्स्ट वाला आपका सही हो जाएगा, ठीक है। ये आपका है फिफ्टी सेवेंथ नंबर का क्वेश्चन। अब आते हैं हम फिफ्टी एट्थ देख लेते हैं। करेक्ट सीक्वेंस चाहिए हमको कि जो करोजन समझते हैं आप, जो रस्टिंग वो हो जाता है ना, जंग लग जाना, उससे रेजिस्टेंस का आरोही क्रम है ना, सबसे कम रेजिस्टेंस किसका है, कब सबसे ज़्यादा किसका है। तो ये चार मेटल्स हैं, टिन, कॉपर, आयरन, एल्यूमिनियम। तो सबसे कम जो है वो लोहे का होता है, आयरन का, फिर टिन का हो जाता है मतलब वन टू, फिर आपका एल्यूमिनियम और फोर आपका कॉपर, वन टू थ्री और फोर ऐसा आएगा। मतलब सी ए डी और बी, सी ए डी और बी, ये वाला ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अब आगे जाते हैं, कल्पसूत्र। कल्पसूत्र जो कि एक तरह से हम बोलेंगे मेडिवियल पीरियड का पेंटिंग्स है, ठीक है। तो उसका आप बोलेंगे उल्लेखनीय विशेषताएं क्या क्या है। देखो बहुत अच्छी, ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, हिंदी में पढ़ते हैं इसको। उभरे बाहर निकले नेत्र, ठीक है, उभरे बाहर निकले नेत्र। फिर आते हैं कोणीय एवं कठोर रेखांकन, कोणीय एवं कठोर रेखांकन। फिर आते हैं छाया प्रकाश, रंगों की पारदर्शिता, पारदर्शिता मतलब बोले तो ट्रांसपेरेंसी, और पॉइंटेड नोज। तो क्या क्या चीज़ें इसकी विशेषताएं थी। तो देखो उभरे एवं बाहर निकले नेत्र, हम पता है अपभ्रंश शैली में हम जब देखते हैं तो उनका एक विश, ये विशेषता है कि बाहर निकले हुए लाइनिंग्स पूरी नेत्र की बाहर तक जाती है, तो ये तो सही है। फिर क्या है, कोणीय एवं कठोर रेखांकन, ठीक है, कोड़ी अच्छी रेखांकन बहुत स्ट्रांग होता है उनका जो लाइनिंग्स है, तो वो तो इंडियन art का ही था, तो मेडिवियल पीरियड के समय भी बिल्कुल होगा। छाया प्रकाश, छाया प्रकाश इंडियन मिनिएचर्स में हम बहुत कम क्या मतलब देखते नहीं है, छाया प्रकाश का कोई रोल नहीं है, तो ये तो गलत है। रंगों की पारदर्शिता, रंगों की पारदर्शिता हमें वॉश पेंटिंग्स में दिखती हैं, ना कि इनमें दिखती हैं, तो इसमें रंगों की फ्लैटनेस होती है, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। नुकीली नाक, बिल्कुल जब हम देखेंगे कल्पसूत्र पेंटिंग्स देखी हैं बहुत सारी, तो उसमें उनकी जो नाक है वो नुकीली होती है, तो ए बी और ई, ए बी और ई मतलब फर्स्ट ऑप्शन आपका सही है। अब देखते हैं रॉबर्ट मदरवेल, ये क्वेश्चन बहुत मतलब उससे आया है, है ना, ये पहले भी डिस्कस हो चुका है अपने ग्रुप में। कहाँ के हैं वो, बहुत फेमस आर्टिस्ट कहाँ के हैं, ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी, यूएसए। तो बहुत कंफ्यूजन भी होता है, लेकिन वो यूएसए के हैं।
ठीक है, यूएसए। चलिए आगे देखें, हेनरी मूर, ये वाला तो रिपीटेड क्वेश्चन है नेट का, शायद दो से ती, ये इस बार तीसरे से चौथी बार आ रहा है, है ना, और बहुत कम ड्यूरेशंस में हम देख रहे हैं, लास्ट ईयर के पेपर्स में आ चुका है। तो हेनरी मूर जो फेमस स्कल्प्टर हैं, किससे प्रभावित थे? तो हम सब जानते हैं अफ्रीकन स्कल्पचर नहीं, इजिप्टियन नहीं, इंडियन नहीं, माया अस्टेक के जो स्कल्पचर्स हैं उनसे हेनरी मूर प्रभावित थे। ठीक है, तो लास्ट टाइम ही आया हुआ है, बहुत बहुत कॉमन क्वेश्चन था ये। तो 585 देखेंगे, एचिंग के जो टूल्स हैं, एचिंग के टूल्स हैं वो क्या क्या हैं? देखिए, स्क्रैपर, रॉकर, बर्निशर, नीडल और लेविगेटर। एचिंग के समय हमें क्या क्या टूल्स की आवश्यकता होती है, ठीक है, तो देख लेते हैं। स्क्रैपर, रॉकर जो है हम मेजोटिंट के समय यूज़ करते हैं, बर्निशर, बर्निशर बर्निशिंग के लिए, नीडल, बिल्कुल नीडल उसका आ, बोलेंगे नीडल क्या कार्विंग करने के लिए यूज़ होती है, और लेविगेटर तो लिथोग्राफी में यूज़ होता है। तो A C and D, A और सी और डी ऑप्शन देख लो, ए सी और डी थर्ड ऑप्शन आपका सही हो जाता है। ठीक है, तो सिक्सटी वन हो गए, सिक्सटी टू क्वेश्चन हो गया ये आपका। अब आते हैं हम सिक्सटी थ्री। वेब डिज़ाइन का अर्थ है वह वेबसाइट डिज़ाइन जो निम्नलिखित में से इसमें प्रदर्शित होती है। वेब डिज़ाइन जो है, वेब डिज़ाइनिंग का आप डेफिनेशन पढ़ते हैं, क्या है वो, कौन सा डिज़ाइन जो किस में प्रदर्शित होती है? देखो, बिलबोर्ड्स जो कि विज्ञापन के पट होते हैं बाहर, उसमें, डिजिटल बैनर्स में, इंटरनेट में या प्रिंट मीडिया में। तो वेब डिज़ाइन का मतलब ही यही कि वो साइट्स, वो डिज़ाइन जो कि हमें वेब में अवेलेबल हो, और वेब मीन्स इंटरनेट, तो इंटरनेट में जो अवेलेबल हो वो वेब डिज़ाइनिंग। ठीक है, आते हैं आगे। चलिए, लियोनार्डो दा विंसी आ गए, हाई रेनेसेंस आ गया, द्वारा प्रस्तावित निम्नलिखित में से किसे दैवीय समान, मतलब डिवाइन प्रपोर्शन, उनने जो कुछ ऐसी, ऐसा क्या चीज़ दी है जिसको हम डिवाइन प्रपोर्शन के नाम से जाना जाते हैं, तो क्या है भाई, Fibonacci sequence, Praxiteles law, rule of the thirds और गोल्डन रेशियो। बाकी चीज़ों के बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे, अलग अलग लेंगे क्वेश्चन, लेकिन अभी आंसर किए तो फटाफट। तो गोल्डन रेशियो जिसको आज तक अप्लाई होता है वो पेंटिंग्स में, और हमारे लिए वो एक बोलेंगे ना एक बेस देखे गए हैं, तो ये उसको इसीलिए डिवाइन रेशियो कहा जाता है, डिवाइन प्रोपोर्शन कहा जाता है, जो कि लियोनार्डो दा विंसी के द्वारा दिया गया था। चलिए, वुड एनग्रेविंग जो है इस प्रकार की लकड़ी की, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है 2016-17 का शायद, बिल्कुल रिपीटेड कि वुड एनग्रेविंग जो है, वुडन प्लैंक में जो एनग्रेविंग किया जाता है वो उसकी कौन से ग्रेन में किया जाता है, मतलब लॉन्ग प्लेन साइड के ग्रेन में या एंड ग्रेन में। तो एंड ग्रेन है ना, घोट के पी गए हैं अपन, इस चीज़ को सॉल्व कर चुके हैं, तो ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, एंड ग्रेन में होता है। आते हैं, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, ये मेरे हिसाब से कुछ मैच द कॉलम वगैरह में आया होगा, डायरेक्ट नहीं आया होगा कि कॉन्टेओ टूशे किसमें यूज़ करते हैं हम, कौन सी प्रक्रिया में। तो कॉन्टेओ टूशे इज़ जस्ट हम स्टोन में जब स्केचिंग करते हैं ना at the time of lithography, हम वो चीज़ें यूज़ करते हैं, ठीक है। कॉन्टे एक हम ड्राइंग में यूज़ करते हैं, चारकोल टाइप की चीज़ होती है, ठीक है। तो ये जो है हम काय में यूज़ करते हैं बाबा, लिथोग्राफी में। आ चुके हैं, रिपीटेड है। चलिए अब क्या है, ये फेवरेट क्वेश्चंस जो कि आर्ट वर्क्स आपको मिलाना है, इंग्लिश में देख लेते हैं थोड़ा सा। सुबोध गुप्ता, सुदर्शन शेट्टी, के एस राधाकृष्णन और अनीश कपूर। थोड़े से ऐसे तो भी आए थे, लेकिन आ, लोगों ने वैसे ही बोला था कि भाई ये चारों में से हमको एक नाम अगर पता होगा तो लोग बन गए थे, क्योंकि ये पुराने उसमें आए हुए हैं, बाकी पुराने पेपर में आए हुए वर्क नहीं हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ही मैं उस चीज़ पे जाती हूँ, अनीश कपूर जी जिनका स्काई मिरर आर्ट वर्क है, ठीक है, स्काई मिरर आर्ट वर्क है। फिर जाते हैं हम सुबोध गुप्ता। तो सुबोध गुप्ता ने गहरी नीड ये करी है, जिसको हम, है ना। फिर चलिए देख लेती हूँ एक बार, ए का फोर्थ और डी का सेकंड, यही है, एक ही है, तो फोर्थ वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। और देख लेते हैं सुदर्शन शेट्टी, तो सुदर्शन शेट्टी का फ्लाइंग बस सुदर्शन शेट्टी द्वारा बनाई गई है और राधा कृष्ण जी ने Maya as an arrow, Maya as an arrow, as an arrow बनाया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आपका, ये कौन सा नंबर था, सिक्सटी सिक्स नंबर का। चलिए इनमें से कौन सा मॉन्यूमेंट है जिसका एब्सिडल प्लान है? एब्सिडल प्लान मतलब जो पुराना बोलेंगे ना, मेडिवियल टाइम में जो चर्च का प्लान होता था, इस तरह का रेक्टेंगुलर, ठीक है। तो कौन सा है, किस किस का है? तो भाजा चैत्य आपको पता है किस प्रकार की भाजा की जो चैत्य वो है वो एब्सिडल प्लान में है, सही है। लड़खान टेम्पल ये स्क्वायर उसमें है, ये नहीं होगा। दुर्गा टेम्पल जो कि ऐहोल का है, है ना, चालुक्यन, वो अपने एब्सिडल प्लान के लिए जाना जाता है, ये पुरानी उसमें आ चुका है। एक क्वेश्चन ही आया था कि दुर्गा टेम्पल का प्लान क्या है, ठीक है। वैतुल देउल, वैतुल देउल का भुवनेश्वर जो उड़ीसा, वो उसी अपने वैतुल देउल नाम ही आप देख सकते हैं कि वो एब्सिडल प्लान नहीं है, वो वैतुल देउल में, रेखा देउल और पिट्ठा देउल उसमें है वो, सॉरी। फिर आता है त्रिविक्रम टेम्पल जो कि महाराष्ट्र में है, ये भी एब्सिडल प्लान में है। तो ए सी और ए सी और ई, ई ही है ना, हाँ, ए सी और ई सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट है। मीजोटिंट किसके द्वारा बनाया गया था? मीजोटिंट किसके द्वारा बनाया गया था, मतलब इन्वेंट किया था, सॉरी। तो लडविन वॉन इनने मीजोटिंट इन्वेंट किया था। चलिए अब आते हैं एनिमल कांट।
जो है, सॉरी कांट ने जो एस्थेटिक्स थ्योरी दी है इनमें से कौन कौन सा दी है? बहुत, ये भी बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। अपन लोगों ने जब टेलीग्राम पे भी क्वेश्चंस करते थे इसके बारे में बहुत बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं और देखिए वही आ गया। Theory of intuition, theory of intuition दिया है क्या? Theory of critique of pure reason, theory of imitation, theory of critique of judgement और थ्योरी ऑफ इमेजिनेशन। तो कौन सा दो, कौन से दो उनने दिया है? तो बहुत इजी है। इंट्यूशन का क्रोचे ने दिया था, क्रीक वाला जो क्रिटिक वाला है ये दोनों उनके द्वारा है। इमिटेशन आप सब जानते हैं, हमारे इनने एरिस्टोटल प्लेटो इनने दिया है, ठीक है। तो हम किस पे आ जाते हैं, बी और डी। बी और डी जो है इजीली थर्ड ऑप्शन आपका एक बिल्कुल सही है। फिर आ रहे हैं, इनमें से क्या फंक्शन पैकेजिंग का नहीं है, है ना। जब हम कुछ चीज़ एडवर्टाइजमेंट के लिए हमारी चीज़ जो पैकेज होके बाहर जाती है, समझ रहे हैं ना, पैक होके जो जाती है, वो कौन सी चीज़ उसका वो नहीं है। तो देखो वो कम्युनिकेट करता है, वो है ना, वो जो सेलर है और जो परचेज, जो सॉरी सेलर है और जो कस्टमर है उनके बीच में कम्युनिकेट कर रहा है, सही है। आइडेंटिफिकेशन मतलब वो पहचान, अपनी पहचान देता है, वो हम पैक करके देंगे तो उस प्रोडक्ट की पहचान होगी। प्रोटेक्शन, पैक, पैक करोगे तो वो जो सामान है वो प्रोटेक्टिव रहेगा, वो भी सही। रिसाइकलिंग, तो हम पैकेज को रिसाइकलिंग के लिए नहीं करते, मतलब पुनः उपयोग के लिए नहीं करते, वो उसका वो पैक करेंगे, खोल देंगे उसका उपयोग। तो ये जो फोर्थ है वो सही है, वो उसका फंक्शन नहीं है। स्टेनली विलियम हेटर ने एटेलियर 17 के स्थापना वर्ष, कोई 27 बोल रहा था, कोई 28 बोल रहा था, कोई पूछा था 26। तो जो एन टी ए ने अपनी आंसर की में 1926 इसका आंसर दिया है। एटेलियर 17 जो कि स्टेनली विलियम हेटर द्वारा पेरिस में इन्वेंट हुआ था, वो जो है आ, मतलब सॉरी डेवलप हुआ था, वो जो है 1926 में हुआ था, जिससे जुड़े हुए हमारे कृष्णा रेड्डी भी थे, जिसने कलर विस्कोसिटी में काम किया। छाप बड़ौदा जो है वो किसके द्वारा स्टैब्लिश हुआ है? 69, 70 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन हो गए अपने। किसके द्वारा एस्टैब्लिश हुआ? तो देखिए छाप बड़ौदा जो है वो गुलाम मोहम्मद शेख द्वारा इन्वेंट हुआ था, फर्स्ट ऑप्शन। क्योंकि ये, ये क्वेश्चन इसलिए लिया क्योंकि अभी जो इसी लास्ट ईयर रिनी धूमल जी की डेथ हुई है तो उससे वो छाप से कनेक्टेड थे, इसलिए उसका देखिए पूछ लिया गया। ग्लिप्टिक मोड, जो ग्लिप्टिक मोड है, है ना, वो ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, क्वेश्चन है भैया। तो ग्लिप्टिक मोड जो है किससे कनेक्ट है? कार्विंग, कास्टिंग, मॉडलिंग या वेल्डिंग। तो नक्काशी, कार्विंग को हम ग्लिप्टिक उसमें जो यूज़ करते हैं पद्धति, वो हम कार्विंग में यूज़ करते हैं। ये हो चुका है अपना पहले, इसलिए इसमें आप लोग को खुद को भी पता है कि क्या होता है भाई। चलिए अब आते हैं इंस्टॉलेशन आर्टिस्ट जिसमें से कौन है, बारला, क्रिस्टो, लॉरेंस, लैम्ब्रक। तो क्रिस्टो जो हैं वो इस इंस्टॉलेशन आर्टिस्ट हैं। इसमें उनने बहुत मतलब क्रिस्टो का नाम जो है इन्वायरमेंटल art से भी कनेक्ट रहता है, इन्वायरमेंटल art से, और इन्वायरमेंटल art के बहुत बड़े बड़े स्कल्पचर्स इनके द्वारा बनाए गए हैं, न्यू अमेरिकन आर्टिस्ट नहीं है, तो क्रिस्टो सही है। अब आते हैं ये वाला जो क्वेश्चन कभी सही होते हैं कभी गलत, है ना। इसके अगर ये इसमें से आपके कोई गलत हुए हैं तो बिल्कुल हो सकते हैं, क्योंकि वो थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल आ जाते हैं ये। Typography is most important in communication design. Typography संप्रेषण जो है वो टाइप विधा सॉरी अभिकल्प में, मतलब कुछ भी चीज़ को आप कम्युनिकेट करने में टाइपोग्राफी यूज़ होती है। सही है टाइपोग्राफी जो हम। फिर आगे क्या है, टाइप विद्या लिखित शब्दों की चाक्षुष मतलब विजुअल प्रस्तुति है, जो लिखित चीज़ है उसका विजुअल, उसको आप टाइपोग्राफी को आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ फेस में हम क्या करते हैं, उसका विजुअल प्रस्तुति करते हैं। यह पाठ के अर्थ को, किसी भी चीज़ का जो अर्थ है उसको सदृश बना, सदृढ़ करती है और इसे अधिक स्पष्ट और पठनीय बनाती है। कुछ भी चीज़ को अगर हम डिफरेंट डिफरेंट टाइपोग्राफी टाइपोग्राफी में डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ फेस से लिखेंगे तो वो उस चीज़ को अच्छी बनाएगी। तो ये दोनों ही चीज़ सही है, बोथ ए एंड ये वाला ट्रू है और दोनों उसका एक्सप्लेनेशन है। Modern Indian painter G R Santosh जो कि कश्मीर पेंटिंग तंत्रवाद से कनेक्टेड हैं, है ना, वो जो हैं किसके लिए जाने जाते हैं, एक्सप्रेशनिस्ट ट्रेंड, कश्मीरी शैववाद, मैथोलॉजिकल पौराणिक वस्तु या सोशल रियलिज्म। तो देखो थोड़ा सा तंत्रवाद से जुड़े थे और क्योंकि तंत्रवाद से जुड़े थे तो एक्सप्रेशनिस्ट भी थे, लेकिन इसमें मोस्ट प्रोबेबल आंसर, बहुत अच्छा आंसर कश्मीरी शैविज्म ले, कश्मीरी शैववाद से वो कनेक्टेड थे, ठीक है। तो ये जी आर संतोष जी का भी आ गया, वाह बहुत बढ़िया। कौन सा पहला ऐसा स्मारक था जो मार्बल से बना था भारत में, ठीक है। तो ये चारों जो स्मारक हैं मार्बल से बने गए, लेकिन हमने क्या निकालना है कि जो पहला था। तो देखो बीबी का मकबरा, होशंग शाह का मकबरा, ताजमहल, और देखो तो ये बीबी का मकबरा हमको पता है सबसे बाद में औरंगज़ेब द्वारा बनाया गया, ताजमहल शाहजहां द्वारा बनाया गया, टॉम ऑफ इत्मादुल्ला होशंग शाह का मकबरा होशंग शाह के बाद बना गया है, तो ऑब्वियसली ये इन सब के पहले, और इत्मादुल्ला ये शाहजहां के वाइफ के फादर थे, उसका उनने बनवाया था, तो ये भी उसी समय का है। तो मैं अभी ईयर एट टू डेट मुझे भी ईयर नहीं पता है, है ना, इसलिए मैं ईयर नहीं बता रही हूँ, बस मैं आपको ये बता रही हूँ कि होशंग शाह का मकबरा को पहला मकबरा कहा जाता है, पहला मॉन्यूमेंट जो कि मार्बल से बना गया था भारत में। क्यों? क्योंकि आप अगर आपको ये भी नहीं पता है तो हम ये टाइमिंग से कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। औरंगज़ेब, शाहजहां, हम ये सब मुगल वो तो जानते ही हैं। सेकंड ऑप्शन आपका सही हो गया।
चलिए एक मिनट, थोड़ा सा मार्किंग कर देते हैं तो सही रहता है। 76। चलो अब है इनमें से कौन से स्कल्पचर हैं जिनने स्टोन्स के साथ काम किया है? बहुत इजी क्वेश्चन। लतिका कट, नागजी पटेल, इन दोनों ने स्टोन के साथ किया है, जबकि रजत घोष जो हैं टेराकोटा स्कल्पटर हैं। और बालन नाम्बियार हम सब जानते हैं, बड़े स्टील स्कल्पचर्स बड़े बड़े बनाए, पेंटिंग्स भी की हैं। तो बी और सी देख लो, बी और सी ये रहा। चलो अब आते हैं करेक्ट आंसर फ्रॉम द, निम्नलिखित में से कौन सा पद प्रिंट मीडिया से संबंधित है? ठीक है, प्रिंट मीडिया मतलब हम प्रिंट करके मतलब मीडिया का, मीडिया जैसा काम कर रहे हैं। मीडिया मतलब कम्युनिकेट करना, मास कम्युनिकेशन, ये चीज़ कर रहे हैं। ठीक है, तो print with the help of print. तो point of purchase, point of purchase आपको पता है एक एडवर्टाइजमेंट क्या आता है जो कि आपको मतलब खुद ब खुद अपने कस्टमर को अपने तरफ खींचती है। मैगज़ीन, न्यूज़पेपर जो है ये आप समझेंगे प्रिंट रहता है, मैगजीन प्रिंटेड आता है, न्यूज़पेपर प्रिंटेड आता है। कमर्शियल, कमर्शियल टीवी से जुड़ा रहता है, टीवी की जो ads, that's all are commercial. Jingle जो होता है वो रेडियो में जो बीच बीच की आती है ना, क्या ऐसा छोटा पंद्रह पंद्रह सेकंड की गाना ट्यून्स वो, तो ये दोनों तो होगा नहीं। बी और सी, मैगजीन और न्यूज़पेपर, थर्ड वाला ऑप्शन आपका एकदम सही इसमें चला जाएगा। चलिए हिंदी में देखते हैं इसको। राम किंकर बेंज के मूर्ति शिल्प की विशिष्टता है अत्यधिक ऊर्जा, प्रचुरता व जीवंतता। ठीक है, उनके जो भी मूर्ति शिल्प हैं उसमें राम किंकर बेंज और राम किंकर बेंज और अपने वो लॉट्रेक, ये दोनों बहुत छा गए हैं इस पेपर में लिटरली। तो क्या बोल रही थी, राम किंकर बेंज की जो मूर्ति शिल्प है बिल्कुल अत्यधिक ऊर्जा, बहुत एनर्जेटिक है, प्रचुरता और जीवंतता है उनमें, लाइवली है, सही है, क्योंकि वे जीवन के प्रति गहन प्रेम में संतृप्त थे। ठीक है, तो वो जीवन के प्रति, लाइफ के प्रति उनको बहुत ज़्यादा अफेक्शन था। दोनों सही है। ठीक है, कोई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इसमें, वन गलत है कि सही है, तो ये दोनों सही हैं, तो ज़्यादा दिमाग नहीं लगा के हम दोनों को ही सही बोल रहे हैं। चलिए आगे देखें, एक मिनट, ये कौन सा हो गया। चलिए अब किस पारंपरिक चित्र शैला की, शैली की विशेषता में, ये फिर रिपीटेड क्वेश्चन, बोल्ड और कॉन्ट्रास्ट कलर, बोल्ड और बोल्ड होंगे कलर और कॉन्ट्रास्ट स्कीम होगी, तो किस में, तो थोड़ा सा पहले भी कांगड़ा और राजस्थानी में कंफ्यूजन होता था, लेकिन कॉन्ट्रास्ट कलर स्कीम राजस्थान की स्पेशलिटी है।
भीलों का चितेरा जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब राजस्थान के ऑलमोस्ट बहुत सारे जो आर्टिस्ट हैं ना कंटेम्प्रेरी, कंटेम्प्रेरी उस समय के, तो वो अपने कुछ कुछ नाम से जाने जाते हैं ना, गाँव के चितेरा, भीलों का चितेरा, भैंसों का चितेरा, ये सब। तो भीलों का चितेरा किसको कहते हैं? देखो चारों ही राजस्थान के दे दिए, इसलिए ये गाँव के चितेरे हैं, है ना, कृपाल सिंह शेतावत, रामगोपाल गोवर्धन लाल जोशी, इनको भीलों का चितेरा कहा जाता है, राजस्थान आर्टिस्ट। बैंक्वेट स्कल्पचर जो है वो किसने बनाए हैं? पैब्लो पिकासो द्वारा बैंक्वेट स्कल्पचर बनाया गया है। रेम्ब्रांट, रेम्ब्रांट जो है फेमस बरोक आर्टिस्ट हम कहेंगे, डच पेंटर, वो उनने प्रिंट मेकिंग में, प्रिंट मेकर भी हैं, पेंटर एंड प्रिंट मेकर। तो प्रिंट मेकिंग में कौन सी तकनीक स्पेशली यूज़ की है, ठीक है, तो हम सब जानते हैं ड्राई पॉइंट और एचिंग, इन दोनों को उनने यूज़ किया है स्पेशली, तो सी एंड डी मानेंगे। इन लिटरे सॉरी साहित्य व कला में रोमांसवाद केंद्रित है, ठीक है, हम सब जानते हैं रोमांटिसिज्म का जो टाइम पीरियड था वो साहित्य, लिटरेचर और art इसमें केंद्रित है। व्यक्तिगत स्वतंत्रता मीन्स, हाँ बिल्कुल, जैसे इंडिविजुअल फ्रीडम, बंदे को जो मन में आए वो कर सकता है, उस तरह से बात है। फिर आते हैं प्रकृति प्रेम, नेचर लविंग, चाहे रोमांटिसिज्म की पोएट्री देखें चाहे पेंटिंग देखें, they all were the lovers of nature, ठीक है, तो ये भी सही है। शास्त्रीयतावाद बिल्कुल नहीं, शास्त्रीयतावाद तो uh, से ऑपोजिट था ये एक प्रकार से, तो हम इसको नहीं ले सकते। नैतिकता, हाँ कुछ चीज़ और तर्क शक्ति से बड़ी कल्पनाशीलता, तो देखिए इसमें हम इस ई के साथ जा सकते हैं, ए बी डी तो ऑप्शन भी नहीं है, तो तर्क शक्ति जो लॉजिक है, लॉजिक से बड़ी कल्प इमेजिनेशन, ये सबसे बड़ा क्या बोलते हैं पॉइंट है रोमांटिसिज्म का, तो ई को तो आप छोड़ ही नहीं सकते हो, ठीक है, ए बी और ई जो ऑप्शन है वो सही जा रहा है। चलिए अब देखते हैं, इसको भी हम मैच द कॉलम है, ये आ चुके हैं, ये भी आ चुके हैं, है ना। अब फ्लक्स क्या है, एबॉक्सी क्या है, बसाल्ट क्या है, लेपिस लजूली क्या है, ठीक है, तो आसान है क्वेश्चन। तो फ्लक्स जो है promoting fusion, epoxy variety of wood, basalt जो है बसाल्ट इग्निशियस रॉक, और लेपिस लजूली, लेपिस लजूली जो है मेटामॉर्फिक रॉक, सब जानते हैं। हिंदी में थोड़ा सा मेरे को इसका वो आप देख लो क्या है। फ्लक्स जो है प्रमोटिंग फ्यूजन, मतलब ए का थर्ड, ए का थर्ड ये वाला, यही है थर्ड वाला आंसर आपका सही जाता है। चलिए आगे देखते हैं, कार्बोरेंडम पत्थर जिसको कहते हैं वो किन दोनों का मिक्सचर होता है। कार्बोरेंडम का मतलब कार्बन प्लस सिलिकॉन, ठीक है, कार्बन और सिलिकॉन का मतलब मेल रहता है। चलिए ये ये वाली चीज़ भी हमने टेलीग्राम पे जो रहते थे उस क्वेश्चन में ये भी चीज़ें करवाई गई है। ये सब ये भी हुआ है, ये भी हुआ है मेटामॉर्फिक रॉक वाला ये क्वेश्चंस है ना, ये सब उन्हीं में से बनते हैं क्योंकि हम लास्ट ईयर के उससे प्रैक्टिस करते हैं, उन्हीं में से क्वेश्चंस बनते हैं। Old Spice, ICICI bank, Lux Cozi, Kinley. तो सबसे पहले आईसीआईसीआई के सामने उसका ही लिखा हुआ दिख रहा है मुझे, तो ख्याल आपका आईसीआईसीआई, तो ए का टू यही है। चलो फिर देख लेते हैं। लक्स कोजी अपना लक पहन के चलो, ये तो हमको पता है। किनली मतलब विश्वास करें, और ओल्ड स्पाइस मतलब स्मेल फैंटास्टिक। तो ए का फोर्थ और सॉरी एक मिनट क्या हो गया, कुछ गड़बड़ की, एक मिनट, हाँ सॉरी सॉरी बी का टू है ना ये, सॉरी वही मैंने कहा बी का टू और सी का थर्ड, ये वाला, ये गलत, फोर्थ वाला ऑप्शन, बी का टू ए का फोर्थ, बिल्कुल सही, ठीक है। चलिए हाँ, जंगराम सिंह श्याम, ये एक बहुत फेमस आर्टिस्ट जो हैं आदिवासी सी कला से कनेक्टेड हैं, वो आ, कौन सी कला से हैं? भील, गोंड, सौरा और वली। तो ये जो हैं फेमस गोंड आर्टिस्ट हैं Jangarh Singh Shyam. Christ on the throne being mocked, ये जो है किसने बनाया था? एल्बर्ट ड्यूरर ने बनाया था। शुंग स्कल्पचर, ये क्वेश्चन बहुत फैला है, लोगों को बहुत टेंशन हुई थी। शुंग स्कल्पचर जो है चूल का, का कोका यक्षी जो कि बरहोत में बरहूत में मिलता है, वो उसमें जो यक्षी है वो किसके ऊपर खड़ी है? तो चूल कोका यक्षी में यक्षी एलिफेंट के ऊपर है, हाथी के ऊपर। मैंने टेलीग्राम पे भी फ़ोटो शेयर किया था, फेसबुक वगैरह जहाँ पे हो पाया था ये वाला इसका किया था। अभी अभी जो है हाल ही में मैस आयनाक में कुषाण काल का एक बौद्ध विहार उत्खनन में मिला है। ये स्थल कहाँ स्थित है, कहाँ पे रिसेंटली अभी एक्सकेवेशन हुआ है और वो अफगानिस्तान का है। ये मैस आयनाक भी पता हो तो भी पता होगा आपको। वो उसमें बुद्धिस्ट बुद्धिज्म की जो सील्स हैं और ऐसा रिलीफ मिला है, और जिससे ये पता चलता है कि उसकी सिमिलैरिटी कुषाण पीरियड से है ना, तो कुषाण पीरियड का एक्सकेवेशन टाइम का बुद्धिस्ट वो मिला है यहाँ पे। ये ये भी रिपीट हुआ है क्वेश्चन। ये फिल्म्स हैं और इनका आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको लिखना है। डिसेंडिंग मतलब शायद उसमें असेंडिंग होगा, है ना, जो मॉडर्न है उसको आपको सबसे पहले लिखना है। तो आप आ जाते हैं इसमें, इसका जो आंसर है फ्रोजन टू, ये सबसे सबसे मॉडर्न है। तो डी डी ये वाला D B C A E है ना, इसको मैच कर लेना आप लोग, मुझे भी ढंग से याद नहीं रहते वो मुझे बस इतना पता है, आंसर की में भी देख लिया था कि ये यही है। ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है वैसे, है ना, रटने वाला क्वेश्चन है ये मेरे लिए। तो फ्लूट प्लेयर किसने बनाया है? फ्लूट प्लेयर बहुत फेमस स्कल्पचर धनराज भगत द्वारा बनाया गया है। चलिए कौन से इंडियन, ये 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 भी अपन ने बहुत बार क्वेश्चन कर रखे हैं, ये तो बहुत ईजी ईजी हैं। कौन से इंडियन पेंटर हैं? 26 मार्च 2020 को किस भारतीय चित्रकार का निधन हुआ जो स्वतंत्रता कलाकार के एक मूर्तिकार, स्वतंत्र मतलब पोस्ट इंडिपेंडेंट एरा है ना, मतलब इंडिपेंडेंस से पहले पाकिस्तान के थे, है ना, वो 26 मार्च 2020 में किसकी डेथ हुई है? तो Satish Gujral ji, famous painter, muralist, ठीक है। ब्लोइंग द कोन स्कल्पचर किसका है? तो विनायक पांडुरंग करमरकर उनका है। ट्रिब्यूट मनी, ट्रिब्यूट मनी भी पिछली बार तो पिछले से पिछली बार शायद पूरा पेंटिंग में आई थी, तो ये तो पता ही है सबको, मासचियो, इसलिए कहते हैं पिछले साल के पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडियन प्रिंट मेकर गिल्ड जो कि 1990 में इस्टेब्लिश हुआ था, किसके द्वारा हुआ था? तो जयंत गजेरा इनके द्वारा हुआ था। art एज एक्सपीरियंस बुक है, अब इसमें क्या समझाऊं किसके द्वारा लिखी गई है? जॉन डेवी। चलिए पेंटिंग है, इसको हम लोग ने मैच करना है। तो बर्थ ऑफ वाइट रोज़ क्या है? Fairy tales of Purvapalli, birth of white rose, Shakuntala Patalekhan, autumn, तो ऑटम अनुपम सूद जी, शकुंतला पतलेखन राजा रवि वर्मा, फिर आता है फेवरी टेल्स ऑफ पूर्वापल्ली, ये आपका के जी सुब्रमण्यम, और birth of white rose Homnath Hore. तो ठीक ये वाला ऑप्शन है, ठीक है, ए का थ्री, बी का fourth, second option. Orphism, Orphism coin term जो है किसने दी थी? ऑर्फिज्म art मूवमेंट, उसमें उसका जो टर्म है वो किसने दी थी? अपोल नायर, अपोल नायर ने दी थी। और क्यूबिज्म का भी अपोल नायर ने दिया था। पुराने ज़माने में जब प्रिंटिंग होती थी तो कौन सी इंक यूज़ होती थी, ठीक है, तो थोड़ी सी कंफ्यूजन सबको ऑयल बेस्ड वाटर बेस्ड में हुई थी, सिरेमिक पीवीसी सबको पता ही नहीं होगी। तो वाटर बेस्ड जो है पहले ज़माने में सबसे पहले जो इंक है वाटर बेस्ड यूज़ होती थी। चलिए फिर आर्ट वर्क आ गया, Sati, Bharat Mata, Shakuntala, last supper, very easy, लेकिन टाइम पीरियड इसमें मैच करना है आपको, ठीक है। तो भारत माता से ही सबसे पहले याद रखो कि 1905 जो हमारे विभाजन का समय था, बंगाल विभाजन, उसके समय भारत माता अवनींद्रनाथ टैगोर जी ने बनाई थी। तो बी का टू, बी का टू जो है एक ही में है, है ना, लेकिन फिर चेक कर लेते हैं अपन। ए का फोर्थ, ए का फोर्थ 1943 सती नंदलाल बोस द्वारा बनाई गई थी।
सी का वन, एटीन सेवेंटी, ये भी हमको पता है शकुंतला राजा रवि वर्मा द्वारा, और 1870 उन्हीं का समय हो सकता है। और लास्ट सपर एग्जैक्ट भी नहीं पता होना, फिर भी हम उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। लास्ट सपर 1940, जो कि हम किसका टाइम ले रहे हो, लास्ट सपर बहुत तो ने बनाई है, है ना, मैंने सूजा ने बनाई है, अपने एम एफ हुसैन ने बनाई है, है ना। तो देखते हैं किसका समय है ये, पर आप इससे आपका काम बन जाएगा। चलिए अब कौन सा स्टोन सबसे सॉफ्ट होता है और कौन सा हार्ड, उसको जमाना है, है ना। तो चूना पत्थर, बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट पत्थर और सोप पत्थर। सोप पत्थर मतलब क्या, सोप स्टोन, हाँ। तो देखते हैं, देखो सोप स्टोन नाम से ही पता है हमको, सोप ऐसे याद रखती हूँ मैं इसलिए बोल रही हूँ। सोप मतलब साबुन कितना सॉफ्ट होता है, तो सोप पत्थर सबसे सॉफ्ट, डी। फिर आते हैं, फिर इनमें जो बोलते हैं चूना पत्थर, लाइमस्टोन होता है ना, वो होता है, तो ये वन, फिर टू, बलुआ पत्थर फिर आपका आ जाएगा, और ग्रेनाइट सबसे हार्ड ये, तो D A B C, D A B C fourth answer सही होगा। चलिए फिर आ गया आपकी ये स्टेटमेंट वाला, इंग्लिश हिंदी में लिखते हैं। गुस्टाव कॉर्बेट ने कहा है कि चित्रकला यथार्थपरक होनी चाहिए। Gustave Courbet the famous realist, वो बोलेंगे ही सही, जिसका सीधा जुड़ाव वास्तविक पदार्थ जो रियल है उससे होना चाहिए। आ, फिर आते हैं, ये परंपरागत ऐतिहासिक मिथकीय और धार्मिक दृश्यों के अंकन के विरुद्ध थे, अतएव है ना, इन सब देखो आप खुद देखोगे गुस्टाव कॉर्बेट के art पेंटिंग्स में आपको कोई मिथकीय धार्मिक चीज़ें नहीं दिखेगी, लेकिन फिर भी वो रियलिस्टिक से में वही यथार्थवादी थे। वो पेंट उसका लैंडस्केप देख लो आप, ऐसा वो रियलिस्टिक पे काम करना चाहते थे। दोनों सही है, तो इसका आप आ जाएगा सेकेंड ऑप्शन, बोथ ट्रू। चलो ये भी पेंटिंग्स हैं और बहुत कॉमन पेंटिंग है। गोवर्धन, पाबूजी राठौड़, सूर्य नमस्कार और हिमालय, किसने क्या बनाई है? हिमालय निकोलस रोरिक, पाबूजी राठौड़, कृपाल सिंह शेखावत। कृपाल सिंह शेखावत के दो तीन ही इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स हैं जो कि लास्ट उसमें आ चुका है। एक वो Bharat carrying the sandals of Ram, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक पाबूजी राठौड़ भी, पोर्ट्रेट ऑफ पाबूजी राठौड़, ये भी इंपॉर्टेंट है। गोवर्धन जानते हैं मंजीत बाबा का, और सूर्य नमस्कार जतिन दास का, ये भी आया हुआ है। तो आप आ जाओ डी का फोर्थ और ए का टू, डी का फोर्थ, बी का थर्ड, ये वाला ठीक। चलिए अब इनमें ये जो ऑप्शन है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर प्रिंट मेकर का देना है, आप लोग भी कमेंट करके बताना। ये क्वेश्चन मुझे लगता है कि आप लोगों को क्लेम करना चाहिए, क्योंकि आंसर की में इसका आंसर जो दे रखा है वो आंसर एग्जैक्टली सही नहीं लग रहा है। ठीक है, क्यों? क्योंकि बात करते हैं, दो मिनट इसकी बात करते हैं।
टॉलेस लॉट्रेक हैं पोस्ट इम्प्रेशनिस्ट, और बाकी जो तीनों हैं एक्सप्रेशनिस्ट हैं, ऐसे याद रखेंगे। लेकिन जो इनका समय होता है ना, वो मैं आपको बता दूं, कहीं बुक में भी देखो चाहे नेट पे भी सर्च कर लो, एडवर्ड मंक का समय 1863, लॉट्रेक जो हैं अपने 1864, एमिल नोल्ड 1867 और एरिक हेकल ये आपके 1883। तो कायदे से आपका ये होना चाहिए D A D A B और सी, डी ए बी और सी, दैट मीन्स फर्स्ट वाला होना चाहिए। लेकिन इनने जो ऑप्शन में दिया है वो शायद, एक मिनट मुझे देखना पड़ेगा, शायद उनने लॉट्रिक से पहले नोल्ड को रख लिया है, मतलब डी बी ए सी ऐसा कुछ था, मैंने देखा था, हाँ डी बी ए सी ये वाला ऑप्शन दिया है भाई। तो अब आप डिसाइड करो, आप इसमें क्लेम कर सकते हो आंसर ये सही है, लेकिन उन लोगों ने इसको सही किया है, तो आप अगर क्लेम करोगे तो आपका ये आंसर सही हो जाएगा, ठीक है, जिसका भी है। चलो अब देखते हैं आगे, किस प्रकार के वैज्ञानिक पटों पर एलईडी स्क्रीन के जरिए सजीव एनिमेटेड विज्ञापन प्रदर्शित किए गए हैं, कौन से? तो डिजिटल बिलबोर्ड जो होते हैं उसमें हम एलईडी के ज़रिए आपकी एडवर्टाइजमेंट होती है। इसका सीक्वेंस जमाओ, स्क्रीन प्रिंटिंग का क्या क्या करते हैं, सबसे पहले स्क्रीन को तैयार करते हैं, ओ सॉरी, सबसे पहले डिज़ाइन तैयार करते हैं, फिर स्क्रीन को तैयार करते हैं, फिर एमल्शन लगाते हैं और फिर प्रकाश के द्वारा एक्सपोजिंग होती है। तो B A C D, B A C D ये ऑप्शन होना चाहिए, ठीक है। कोई लोग पहले वो वाला भी लिखे हैं, स्क्रीन तैयार करने के बाद फिर डिज़ाइन तैयार, ए बी डी सी भी किया है किसी ने, ठीक है, नहीं पर फिर वो जमेगा ही नहीं, वो कुछ भी वही सही रहेगा। चलिए अब स्कल्पचर्स हैं, देख लेते हैं किसने क्या बनाया। ऑगस्ट रोने, एडगर डेगस, पिकासो और बोसियानी। तो रेनॉयर का है स्टैंडिंग वीनस, नहीं भी पता कोई बात नहीं, एडगर डेगस का तो सबको पता है, little dancer of 14 years. Picasso ने ग्लास ऑफ एब्सेंस बनाया, कितनी बार पढ़ चुके हैं हम लोग, ये दोनों तो बहुत पढ़ चुके हैं। और बोसियोनी का भी ये वाला unique form of continuity in space, ये भी हम लोग पुराने पेपर्स में देख चुके हैं। तो ए का थर्ड, ए का थर्ड और बी का टू, ए का थर्ड बी का टू, थर्ड ऑप्शन सही है। चलिए कौन से आर्टिस्ट हैं जो श्योरियलिस्ट है, अति यथार्थवाद से जुड़े हैं? डेराइन, डूशैम्प, डैली, मैग्रेट और जॉन मीरो। तो इनमें से कौन है जो अति यथार्थवाद से जुड़े हैं? तो डेराइन, डेराइन जो हैं उसके हैं फॉविज्म, डुचैम्प डेडाइज्म, डैली, मिग्रेट, जॉन मीरो, ये तीनों सी डी ई, यही सही है। चलो प्रिंट मेकर्स इनमें से कौन कौन हैं? तो पलनी अप्पम, देवराज डकोजी और रिनी धूमल, ये तीनों हैं।
B C print मतलब पलनीअप्पम पेंटर प्रिंट मेकर हैं, डीनी धूमल भी पेंटर पर प्रिंट मेकर्स कौन कौन है, तो ए सी और ई करेंगे, ए सी और ई ये वाला, ठीक है। चलिए ये बहुत, ये भी रिपीट क्वेश्चन। राजा रवि वर्मा भारतीय कला के इतिहास के श्रेष्ठ चित्रकार और प्रिंटिंग मेकर हैं, ठीक है। वे अपनी कलाकृतियों को आम जन को उपलब्ध कराने के लिए अपने चित्रों में ओलियोग्राफ और लिथोग्राफ बनाने में प्रसिद्ध थे, क्योंकि कहते हैं उनसे पहले जो है पेंटिंग हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाता था क्योंकि वो ऑयल पेंटिंग्स होती थी। लेकिन राजा रवि वर्मा का ही बोलते हैं कि उनके द्वारा पेंटिंग्स जन जन में पहुंची, घर घर में पहुंची, क्योंकि उनने उसके ओलियोग्राफ्स बनाए, डुप्लीकेट्स बोलेंगे जैसे। तो ये दोनों सही है। चलिए इनका ऑर्डर देख लेते हैं। डेटॉल, सर्फ एक्सेल, कोलगेट, किया और क्लिनिक प्लस। तो किया सबसे मॉडर्न, डी लास्ट में लेंगे, लेकिन उसके बाद आसपास भी देख लेते हैं अपन थोड़ा सा। तो डेटॉल, फिर यही सर्फ एक्सेल दो, फिर क्लिनिक प्लस मतलब A B E, A B E C D first वाला, ठीक है। चलिए फादर ऑफ एडवर्टाइजमेंट दस बार घोट के पिला दिया आपको, डेविड ओगिल्वी। कुछ कुछ अच्छे भी आ जाते हैं, मतलब बिल्कुल इजी। पल्लव पीरियड्स का सबसे अर्लीस्ट स्ट्रक्चरल संरचनावाद, संरचनात्मक temple Bhimrath, Kailashnath temple, Kanchipuram, Shore temple, Vaikuntha Perumal temple. तो देखिए थोड़ा सा इनके जो एकदम एग्जैक्ट टाइमिंग्स नहीं होते हैं, बट फिर भी कांचीपुरम टेम्पल तो भैया आठ एट सेंचुरी का है, ठीक है। ये भी कुछ सेवेंथ एट्थ सेंचुरी, तो इन दोनों को तो हटा दो। शोर टेम्पल को हम कहीं कहीं पढ़ा है, अर्लीस्ट टेम्पल कहा जाता है। ये कुछ मिड सेवेंथ सेंचुरी का है, इसलिए बोल रहे हैं छः सौ तीस, छः सौ ऐसे। तो आंसर यही सही माना है उनने, लेकिन कहीं कहीं किन लोगों ने भीमरथ भी लगाया है, तो है ना, आपने भीमरथ भी बनाया है, तो वो भीमरथ भी है, वो भी मिड सेवेंथ सेंचुरी का, लेकिन शोर टेम्पल को पहले बना है वो, ठीक है। तो ये वाला आंसर आपका शोर टेम्पल सही है। अब आते हैं इनका क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस देखिए, पोलो, कूनिंग, रोथको, मोरिस। तो ये तो पता है, मतलब पता तो सब है। हाँ, 1912 इसका पोलोक का टाइम था, कूनिंग और इनमें एक साल का अंतर है। कूनिंग छोटे हैं 1904, रोथको 1903 और मॉरिस कुछ नाइनटीन नाइन्टीज़ में, थर्टीज़ में होंगे, है ना। तो नाइनटीन थर्टीज़ में, नाइनटीन नाइन्टी कहाँ से। तो हम आते हैं इसमें सबसे बड़े हैं रोथको, सी सी, फिर Kooning, C B A, C B A कहाँ है भाई, फोर्थ आंसर सही है। चलिए आगे देखें, कहाँ पे क्या है? Portraits of Gudea, arch of Constantine, ziggurat और हनीवा। बहुत इजी, देखो ये दो चीज़ें आपको कितनी बार रटाई है टेलीग्राम क्विज में। जिगरेट कहाँ से कनेक्टेड है? मेसोपोटामिया से। हनीवा कहाँ से कनेक्टेड है? जापान से। आर्च ऑफ कॉन्स्टेंटाइन रोम में, और पोर्ट्रेट्स ऑफ गुडिया सुमेरिया। ठीक है, सी का थर्ड, सी का थर्ड, डी का टू, बी का वन। ठीक है, थर्ड ऑप्शन आपका सही जाता है। भारत में वुड इंटैग्लियो की शुरुआत अगेन रिपीटेड, ये सेम क्वेश्चन पूछा गया है आपसे टेलीग्राम क्विज में। किसने की है? सनतकर ने। ओसी गांगुली द्वारा कौन सी बुक्स लिखी गई हैं? तो राग, राग रागज और रागिनीज और राजपूत पेंटिंग, ये दो, ए और सी, ए और सी। हाँ, कौन से आर्टिस्ट हैं जो मिक्स मीडिया के साथ काम किए हैं? भावेश सान्याल, प्रीतपाल लड्डी, सुशेन घोष या अनीता दुबे। तो बी और डी, प्रीतपाल लड्डी और अनीता दुबे, इनने मिक्स मीडिया के साथ काम किया, मतलब एक चीज़ में दो तीन मीडियम का यूज़ करके काम किया है। ठीक है, ऐसा मिक्स मीडिया, उसका मतलब आप गलत मत लीजिएगा कि किसने स्कल्प, जैसे भावेश्वर सान्याल ने पेंटिंग बनाई, स्कल्पचर बनाया, ऐसा नहीं, मिक्स मीडिया में काम किया है। तो B and D, B and D third answer सही हो जाएगा। चलिए, शिल्प चक्र समूह से संबंधित कलाकार भावेश चंद सान्याल हैं, मोहन सामंत, कमल कृष्ण। चलो ए और सी, ए और सी। केनेथ आर्मिटेज जो हैं उनके द्वारा बनाए गए स्कल्पचर्स, तो ब्रिटिश स्कल्पचर हैं ये भी, इनने ये वाला स्लैब फिगर, वॉकिंग ग्रुप, ये दो इनके द्वारा बनाए गए, सी एंड डी, फोर्थ सही दिया है आंसर। इनका क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस बनाना है। क्वेश्चन अच्छा था लेकिन ये क्वेश्चन ड्रॉप कर दिया गया है। क्यों ड्रॉप कर दिया गया है? क्योंकि इसका आंसर ये सही बैठ रहा है लेकिन इसमें ई को गायब कर दिया है इन लोगों ने। ठीक है, सबसे पहले फिर भी बता देती हूँ, अब्दुल रहमान चुगताई, चित्तो प्रसाद, फिर हमारे आ, देखो सी बी के जी सुब्रमण्यम, फिर सोमनाथ हो, सॉरी फिर आ, हमारे जे स्वामीनाथन और सोमनाथ होर, ऐसा है। तो ये ऑप्शन ड्रॉप हो गया है क्योंकि ऑप्शन में एक वो गड़बड़ हो गई है, तो आप लोग सबको दो मार्क्स इसके मिल जाएंगे। होकुसाई कौन है? तो ukiyo e painter and print maker, तो बी और डी, बी और डी वाला तो दिया हो, थर्ड ऑप्शन सही जाता है। टीवी में जो कमर्शियल आता है टेलीविज़न में, उसका मोस्ट कॉमन लेंथ क्या होती है? पंद्रह से दस, पंद्रह, तीस, बीस, तो दो है क्या? हाँ, पंद्रह और तीस, बी और सी, थर्ड ऑप्शन। चलिए, वुमेन क्रिटिक्स और क्यूरेटर्स का नाम इसमें जानना है, कला समीक्षक और क्यूरेटर मृणालिनी मुखर्जी, गायत्री सिन्हा, नैना दलाल और किर, सॉरी किरण नडार। तो जो है आपका बी और डी, ये दोनों जो है हैं।
ठीक है, मृणालिनी मुखर्जी को हम जानते हैं, नैना दलाल के बारे में जानते हैं, इन दोनों के बारे में नहीं भी जानो तो यही दो बचते हैं। ठीक है, ये सब थोड़ा सा दिमाग उससे चल जाता है। मीटिंग मंजीत एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म है, किसके द्वारा डायरेक्ट की गई है? बधुदेवा दासगुप्ता, इनापुरी, ज्योति भट्ट, श्याम बेनेगल। तो बध बुद्धा देवा दासगुप्ता, इनने मीटिंग मंजीत नामक डॉक्यूमेंट्री की है। कला कालीघाट पट्टचित्र जो है उससे कौन, ये भी कितनी बार कर लिया है, जामिनी रॉय। जल्दी जल्दी करते हैं थोड़ा अपन। ध्यानी बुद्धास जो हम जानते हैं, है ना, पांच तरह के ध्यानी ध्यानी बुद्धा सेंटर और चार अलग अलग जगह कौन है इसमें? मैत्रेय, अमिताभ, मंजूरी, विरोचना, अवलोकितेश्वर। सबको पता है, मैं अमिताभ और विरोचना। ध्यानी बुद्ध पढ़ा है, पांच ध्यानी बुद्ध पढ़े हैं तो उसमें हमको पता है। इसको डिस्कस करेंगे, अभी थोड़ा सा वीडियो बड़ा जा रहा है इसलिए मैं जल्दी करने की कोशिश कर रही हूँ। चलिए इसको मैच करना है। लेविगेटर, लेविगेटर लिथोग्राफ, इधर आते हैं, लेविगेटर लिथोग्राफ, फिर क्या है, पोटेशियम डाई, ए का थर्ड, ए का थर्ड, हम्म, फिर पोटेशियम डाइक्रोमेट जो कि स्क्रीन प्रिंटिंग में यूज़ होती है फोर्थ, फिर ए का थर्ड, बी का फोर्थ, सेकंड ऑप्शन, ठीक है, सी का सेकंड सॉफ्ट ग्राउंड एचिंग में, और ब्रेयर्स जो हैं रबर रोलर्स रिलीफ में यूज़ होते हैं। शिव का गज हस्त्र मुद्रा वाली कौन सी है? देखो गंगा अवतरण में शिव, शिव का क्या रूप है, कल्याण सुंदर में कैसे उन्हें हाथ वो है ही नहीं, गज हस्त्र मुद्रा जो होती है। रावण, रायन, रावण अनुग्रह में भी बहुत अभय मुद्रा, मतलब अभय मुद्रा नहीं, वो अपना अंगूठा वो नीचे किए हुए, कल्याण सुंदर में अभय मुद्रा में, नटराज में जो है वो पूरे गज हस्त्र में है। बहुआस से associate artist Moholy Nagy, Paul, Paul Klee और तो मोहाली नेगी और पॉल क्ली, ए और बी। चलिए अब देखते हैं इसका आंसर। कितने क्वेश्चंस बचे हैं, एक्चुअली नंबर रखना आप भूल गए तो पता नहीं पड़ पाया। तो कौन सा लोगो किसने दिया है, तो इसमें अपनी फर्स्ट डिस्कस करने से अच्छा इसका फर्स्ट आंसर सही है लिया है ना। इसको मैं क्या समझाऊं आपको। जीमेल जो है किसका महान एग्जाम्पल है, जीमेल। तो जीमेल एक प्रकार की वेब एप्लीकेशन है विद द हेल्प ऑफ, है ना, एडवर्टोरियल नहीं है, एडवर्टोरियल नहीं है, इन्फोग्राफिक्स नहीं है, इन्फॉर्मेशियल नहीं है, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। वेब एप्लीकेशन है, इंटरनेट के द्वारा हम एप्लीकेशन यूज़ करते हैं। Pneumatic tools are used for reducing the physical labour, reduce है ना, अवश्य समय में पर्याप्त कमी करने के लिए, सामग्री बचाने के लिए, मानवीय कौशल में वृद्धि के लिए न्यूमैटिक टूल्स। तो न्यूमैटिक टूल्स जो जैसे हाथ की मदद से वो चलते हैं ना, ए और बी ऑप्शन सही होगा इसका। चलिए, रविंद्रनाथ टैगोर ने मोस्टली अपने जो लास्ट फेज में अपने सेल्फ पोर्ट्रेट्स बनाए वो फ्रियूडन साइकोलॉजिक थ्योरी जो फ्राउड द्वारा ड्रीम्स की थ्योरी थे उससे इंस्पायर नहीं थे। तो हम सब जानते हैं भारत में वो ड्रीम्स जो स्वप्न है उसकी थ्योरी के लिए जाने जाते थे, है ना, हमारे रविंद्रनाथ टैगोर। तो ये तो गलत है भैया। और ये भी है, कुछ लोगों ने इसको एनटीए ने सही माना है, लेकिन कुछ लोगों ने ये बोला कि वो मोस्टली जो वर्ड है ना वो सेल्फ, मतलब मेरे हिसाब से वैसे है कि मोस्टली उनने ये काम नहीं किया है, उनने बहुत सारी अलग पेंटिंग्स बनाई हैं। अगर कुछ का बोलते हैं ना तो वो चीज़ थोड़ी सी सही रहती, लेकिन एनटीए ने ये जो इसमें इसको सही बोला है और इसको गलत बोला है। तो देख लेते हैं, one correct and second incorrect, ये थर्ड वाला आंसर को इसने सही बोला है। डेविड ओगिल्वी द्वारा क्या नहीं लिखा गया है, आई एम लविंग इट, ये उनकी नहीं है, बाकी सब है। हॉरिजॉन्टल लाइन जो है हमारी इस तरह की क्षितिज क्या बोलते हैं, वो क्या जो मतलब क्या बताती है, शोभ, एक्साइटमेंट, ये सब तो रिदमिक और ये सब बताती है। ट्रैंक्विलिटी जिसको हम प्रशांति बोलते हैं, ये सही है। चलिए आ गया फोटो, ये अभी इसमें शायद आ नहीं पाया है, आप देख लेना। जैन एवरिल जो इसमें मेंशनड है वो कौन है, तो नाचती हुई दिख रही है अलग ही, कैन कैन डांसर। फिर आते हैं किसका आर्टवर्क है, तो लॉट्रेक, जिसलिए बोल रही थी लॉट्रेक छाए हुए हैं इस बार। ये आर्टवर्क क्या है, तो ये एक पोस्टर है, art Lautrec poster, coloured poster में फेमस थे। ये क्या है इसका मीडियम, तो कलर लिथोग्राफी, कलर लिथोग्राफ्स में फे, फेमस है। जिसको ये पता है ना तो वो इजीली इसको आंसर कर सकते हैं। किस art मूवमेंट से एसोसिएट थे, तो पोस्ट इम्प्रेशनिस्ट थे। अब ये देख लो भाई, ये आ गई, वो आ नहीं पाई फोटो, देख लेना आप लोग जैन एवरिल की पोस्टर। ये क्या है, तो ये कौन से जो आर्टिस्ट हैं वो कौन से अकेडमी इंस्टीट्यूट, मतलब कौन से संस्थान के थे, तो भाई रामकिंकर बेंच हैं, तो कला भवन विश्व भारती यूनिवर्सिटी से। फिर स्कल्प्टर कौन है, रामकिंकर बेंच है। ये सब आ चुके हैं, है ना। टाइटल क्या है, संताल फैमिली है, सबको बहुत कॉमन आया है ये तो। इनके ऊपर जो एक फिल्म बनी थी रामकिंकर बेंच के द्वारा, ये पहले भी क्वेश्चन आया है किसके द्वारा, ये अपने टेलीग्राम में भी किया था, ऋत्विक घटक ने बनाया है। और किसके द्वारा बनी गई है, तो सीमेंट कंक्रीट, ठीक है। तो अपने सारे अभी ये जो सौ सौ क्वेश्चन हैं इसके नंबर कैलकुलेट कर लेना। कल फिफ्टी हम पेपर वन की करेंगे। ये PROVISIONAL ANSWER KEY है, अगर ये जो मैंने एक आध आपको बताया आपको लगता है तो आप क्लेम कर सकते हैं, और अगर कुछ और भी मेरे द्वारा गलत गड़बड़ हो गई हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताना, ठीक है। और बिल्कुल मायूस मत होना, अगर मार्क्स कम भी बन रहे हैं, अभी नोटिफिकेशन आएगा और अभी एग्जाम होगी, ओके। तो बहुत बड़ा हो गया है, पहले अपन इस बारे में और डिस्कस करेंगे जब हम अपना पेपर वन का मतलब वो आगे वाले का देंगे, तो उसमें मैं थोड़ी सी और बातें आपसे कर लूँगी, ठीक है। तो बस ये इसलिए था जिन लोगों को आंसर की देखने में दिक्कत हो रही है, आप ऐसे देख लें तो इजी रहेगा और पेपर का लेवल देख लें, है ना। इसी तरह से पढ़ना है, कैसे क्या करना है वो आप देख लें, ठीक है। Thank you so much, all the best. हम लोग जल्द ही अपने वीडियोस को स्टार्ट करेंगे। Bye bye.